Sri Sai Pet World के आज के वीडियो में दोस्तों मैं आपके लिए बहुत ही ख़ास टॉपिक लेके आया हूँ। Golden Retriever का जो कलर है वो बच्चे का वाइट है और बड़े होके रेड कैसे हो सकता है। जी दोस्तों, जैसा कि आपने इस छोटी सी इंट्रो में देखा कि बच्चा जो है जब हम देते हैं, जब जब भी पैदा होता है या पहले एक या दो महीने ये क्रीम कलर है और बाद में गोल्डन कैसे हो गया। तो आज मैं आपको इस बात का आंसर एक एग्जाम्पल के साथ दूंगा जी। आ, मेरे से अर्चना जी हैं, अपना शिमला से हैं। इन्होंने मेरे से लॉकडाउन के टाइम में मेरे ख्याल में डेढ़ साल या दो साल पहले, डेढ़ साल पहले की बात है, तब इन्होंने मेरे से Golden Retriever लिया था। बड़ी मुश्किल से इनको हमने पहुंचाया था। हमें पता है कि उस टाइम पे ट्रांसपोर्टेशन बड़ी मुश्किल थी, लेकिन फिर भी हमने पहुंचाया। तो जैसा कि आपने छोटी सी इंट्रो में देखा, जब हमने दिया था बच्चा तो ये वाइट था ऑलमोस्ट, यानी कि कह लो कि क्रीमिश था। और ये बच्चा कोको एंड ली का, ये आप रिजल्ट भी देख सकते हो हमारा कि हाँ भी हमारी ब्रीडिंग जो है आगे जाके कैसी बन रही है। तो कोको एंड ली का बच्चा था, ये क्रीम था, मेल था, ठीक है जी, जब हमने इनको दिया। और आज का वीडियो आप साथ में देख सकते हो, पूरी तरह से गोल्डन हो गया है। लेकिन मैं हर अपने हर कस्टमर को जब भी रिट्रीवर का फ़ोन आता है तो मैं कहता हूँ कि ये गोल्डन ही है, Golden Retriever का नाम ही Golden Retriever है तो वो गोल्डन ही बनेगा। अगर वो हमारे ली का बच्चा है, अगर वो हमारी ब्रीडिंग का बच्चा है, चाहे वो कोको का है, चाहे किसी और फीमेल का है, चाहे वो मैक्स का है। अभी ली के आगे हम आगे मैक्स रेडी किया हुआ है हमने, तो उसी का बेटा है मैक्स भी, तो वो भी आगे यानी कि हम ब्रीडिंग में एक डेढ़ साल का हो गया है तो हम उसको स्टार्ट करेंगे। वो बच्चा जो है वो गोल्डन बनना ही बनना है। तो एक और एग्जांपल है पानीपत की। पानीपत में मैंने किसी को दिया था, उन्होंने मेरे लिए स्पेशल डिमांड की कि मेरे को वाइट कलर का ही चाहिए, मोस्टली वाइट जो होगा, जैसे शिटजू में आजकल लोग मांग रहे हैं कि वाइट ही दो, तो उन्होंने मेरे से white golden retriever मांगा था और मैंने स्पेशली कहा था कि सर मैंने आपको वाइट ढूंढ दिया है, लेकिन ये बच्चा बाद में गोल्डन हो जाएगा। एंड he said कि ऐसा थोड़ी ना हो सकता है। हर बंदा यही कहता है कि ऐसा थोड़ी ना हो सकता है, जो बच्चा पहले लाइट है वो बाद में गोल्डन कैसे हो जाएगा, बताइए। अब ये एग्जाम्पल्स आपके सामने हैं। पप्पी कोट कहते हैं, जो एक बार, दो बार, तीन बार निकलता है और उसके बाद जब फोर्थ टाइम, फिफ्थ टाइम जब वो कोट आता है, जब डॉग आपका तेरह, चौदह, पंद्रह या सोलह महीने का हो गया, तब वो कोट आएगा और तब आप खुद देखोगे कि हाँ भाई ये तो पूरा गोल्डन बन गया। अच्छा, एक और आपको बताता हूँ, ये साथ में आप ली की फ़ोटोग्राफ देखिए। ली का कोट बिल्कुल गोल्डन है, लेकिन ध्यान से देखिए इस गोल्डन कोट के नीचे वाइट कोट है, उसकी लेग्स के ऊपर देखिए वो वाइट कलर के बाल हैं, तो वो जो बेस कोट है वो क्रीमिश ही रहेगा, उसके ऊपर रेड कलर की जैकेट आएगी, जस्ट लाइक जैसे जर्मन शेफर्ड के ऊपर जो जैकेट होती है पीठ के ऊपर ब्लैक कलर की होती है। तो ये चीज़ है, ठीक है जी। हेयर्स, अच्छा अगली बात आती है हेयर्स की। जब हमने किसी को Golden Retriever डॉग दिया, ठीक है जी, दो महीने तीन महीने तो पूरा फ्लफी रहता है। अब उसके बाद हो गए जी बाल गिरने शुरू, ठीक है जी। अब उसके बाद हो गया जी, मान लो बाल नहीं भी गिरते हैं, हमने उसे न्यूट्रिशन दे दिया है, आजकल सॉल्यूशंस है, ठीक है जी, हमने उसको न्यूट्रिशन दे दिया कि हाँ भी ये अब बाल नहीं गिरेंगे इसके, लेकिन उसने ग्रो करना है, मुंह लंबा हो गया, टांगें लंबी होगी, कान हल्के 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 हल्के, यानी कि कह लो कि कानों के ऊपर बाल कम हो गए तो कान हल्के से फ्लाई होने शुरू हो जाते हैं। तो कस्टमर चक्करों में पड़ जाता है कि यार ये क्या, ये तो मेरे को, मुझे लगता है गलत ब्रीड दे दी उन्होंने। तो ये मैं अपनी बात नहीं बता रहा हूँ, ये बहुत सारे लोगों के पास, मेरे पास कंप्लेंट्स आती हैं कि सर ये देखना जी फोटोग्राफ, ये वीडियो डाल रहा हूँ, क्या ये लासा ही है, क्या ये शिट्जू ही है, क्या ये Golden Retriever ही है। तो बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो धोखा करते भी हैं, इसीलिए तो लोग कह लो कि इतनी कंप्लेंट्स आती हैं। तो सारी कंप्लेंट्स, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं कि सारी कंप्लेंट्स सही हैं या सारी कंप्लेंट गलत हैं, बहुत सारी कंप्लेंट्स सही भी हैं और बहुत सारी कंप्लेंट्स गलत भी हैं। लोग जल्दी डिसाइड कर लेते हैं कि नहीं भाई ये तो मेरे को गलत चीज़ दे दी। तो मैं, मेरा पॉइंट ये है कि डॉग के लिए जो डॉग आपको जिसने भी दिया है, चाहे वो मेरे से लिया है चाहे कहीं से भी लिया है, आप उसके लिए कम से कम अगर लार्ज ब्रीड है तो चौदह महीने की वेट करो, देखो कि क्या बना वो, ठीक है जी, क्या बन रहा है, कैसे जा रहा है। उसके पहले आप डिसाइड नहीं कर सकते कि ये ये रॉटवीलर की क्वालिटी क्या है, ये डॉबरमैन की क्वालिटी क्या है, ये बॉक्सर की क्वालिटी क्या है, ये बुल मैस्टिफ की क्वालिटी क्या है, ये इंग्लिश मैस्टिफ की क्या है, ये फ्रेंच मैस्टिफ की क्या है, ये Golden Retriever की क्या है, ये लेब्राडोर की क्वालिटी क्या है। इन ब्रीड्स को मैंने स्पेशली नाम लिया आपको जितने मेरे को याद आए ऑन द स्पॉट. इनका रिज़ल्ट जो है वो आपको चौदह महीने से पहले नहीं मिलेगा। उसके पहले अगर आप सोच रहे हो तो मेरे हिसाब से आप बहुत जल्दी कर रहे हो और जिससे भी आपने लिया है उसको कंप्लेंट आप जल्दी दे रहे हो। तो कोशिश करो जी कि आप उसको एक साल तक ज़रूर वेट करो। स्मॉल ब्रीड है, स्मॉल ब्रीड छः महीने आठ महीने में आराम से पता लग जाता है, कोई ऐसा इशू नहीं है। आपको रिज़ल्ट क्लियर हो जाता है कि हाँ भी मेरे पास प्योर ब्रीड है या आपके पास गड़बड़ है, तो वो आपको शुरू से ही पता लगना शुरू हो जाएगा कि यार ये तो गड़बड़ हो गई, जल्दी के चक्कर में गड़बड़ हो गई। तो ये वीडियोस बनाने का भी यही मकसद है ताकि आपको ये चीज़ें समझ आ सके कि हाँ भी आप क्या लेने लगे जा रहे हो, वो कैसा नज़र आना चाहिए और कैसा वो बड़े होके बनेगा। अच्छा, यहाँ पे एक और बात कहना चाहूँगा मैं कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार मेरे इसको फ़ोन आया है, अब आप कहीं और मत करना है ना, तो किसी और से मत पूछना। मैं कहता हूँ कि डॉग लेने से पहले दस बार पूछो, दस बार दस लोगों से बात कीजिए, उनको उनको बोलिए कि सिर्फ बात ना कीजिए, बात करके सिर्फ ये ना बोलिए कि भाई प्राइस क्या है।
और ज़्यादातर लोग करते क्या हैं, जहाँ पे प्राइस कम मिला वहाँ पे बोलते हैं कि भाई साहब वो फ़ोटो दिखाओ, तो गड़बड़ होती है यहाँ पे। ये गड़बड़ नहीं करनी। दस बंदों को पूछो, दस बंदों को बोलो कि फ़ोटो वीडियो डालो, ठीक है जी। फिर आपके सामने जो दस बंदों के दस डॉग्स आपके पपीज़ जो है दस तरह के आपके सामने आ गए एक ही ब्रीड के, तब आपको कंपेयर होगा कि इसमें क्या क्वालिटी है, इसमें क्या क्वालिटी है, इसमें क्या क्वालिटी है। इस प्राइस का यानी कि इस पपी का प्राइस दस हज़ार का Golden Retriever क्यों है, ये पपी जो Golden Retriever है ये चौदह का क्यों है, ये रिट्रीवर जो है वो अठारह का क्यों है, ये रिट्रीवर जो है वो पच्चीस का, तीस का, पैंतीस का क्यों है। तो वो देखकर आपको पता लगेगा, वैसे पता नहीं लगेगा। तो ये मेरी आप लोगों से इस वीडियो के ज़रिए ये रिक्वेस्ट भी है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा हो, मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लग रही हो, तो कृपया सब्सक्राइब वाला बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। तो आप सभी दोस्तों के लिए एक खुशखबरी भी है, मैं आपको इस वीडियो के ज़रिए बताना चाहूँगा कि हमारे पास Golden Retriever के पपीज़ जो हैं ली के आगे फिर से विद पेपर्स पपीज़ जो हैं वो हो चुके हुए हैं। पच्चीस हज़ार रुपये उनका प्राइस है मेल का, तो जिसको भी चाहिए वो हमें संपर्क कर सकता है। तो हम बात कर रहे थे जी अर्चना जी की, तो उन्होंने हमें वीडियोस डाले और मेरे को एक बात उन्होंने बोली, मेरे को बड़ी अच्छी लगी बात। तो उन्होंने बोला कि गुरदीप जी आपने हमें बोला था कि ये बच्चा जब रेडी हो जाएगा तब आपसे लोग पूछेंगे कि हाँ जी ये किससे लिया जा, कैसे लिया और कितने में लिया। और यही बात उन्होंने मेरे को कॉल पे बताई और मेरा मन इतना खुश हुआ कि यार वाकई कि चलो भगवान है, उसकी कृपा है, साईं की कृपा है, उसके उससे हम करते हैं काम और कह लो कि उसकी दया है और जिससे कि सारा कुछ सही होता है। और मालिक ऐसे ही अपनी दया बनाई रखे, यही मेरी दुआ है। और बड़ी खुशी होती है ऐसे ही जब कोई कस्टमर हमें साल बाद, डेढ़ साल बाद, साल बाद उन्होंने मेरे से संपर्क किया, तो जब हमें संपर्क करता है, हमें बताते हैं कि हाँ भी ये डॉग आपसे लिया था, बहुत अच्छा निकला है, we are so happy, we also are so happy कि हमने आपको बहुत अच्छी ब्रीड बहुत सही प्राइस में, मुझे लगता है कि हमारे मेरे प्राइसेस जो हैं वो बहुत सही हैं। अंत में वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है, अंत में मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि रिट्रीवर के पपीज़ अगर आपको चाहिए हो या किसी और ब्रीड के, किसी भी डॉग ब्रीड के आपको पपीज़ चाहिए हो, वो हमें आप संपर्क कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपको जल्द से जल्द आपकी रिक्वायरमेंट को पूरा करें। रिट्रीवर ब्रीड के बारे में आपका कोई और सवाल है तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नई ब्रीड की इंफॉर्मेशन के साथ, एक नई स्टोरी के साथ। जय हिंद।